नमस्कार नेपाली मित्रों, आपके लिए गजब का समाचार लेकर आए हैं, सुन के आपको गर्व होगा। अब तक आप सुनते थे कि चाइना, नॉर्थ कोरिया और रशिया हैकिंग के मामले में सबसे आगे हैं, लेकिन दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि हैकिंग से सुरक्षा करने में या हैकिंग करने में नेपाली इस समय एक नंबर पर चले गया। यानी हैकिंग के मामले में या साइबर सुरक्षा के मामले में जितना samip aryal को पता है उतना दुनिया में किसी को पता नहीं। न चाइनीज हैकरों को, न नॉर्थ कोरियन हैकरों को, न रशियन हैकरों को, न अमेरिकन हैकरों को, न इंडियन हैकरों को। हैकिंग या सुरक्षा दोनों चीज की जितनी जानकारी samip aryal को है उतनी इस समय किसी को नहीं, क्योंकि Facebook ने इन्हें एक नंबर की लिस्ट में रखा है। इन्होंने दोस्तों कहा कि हम एक ही लिंक में किसी का भी अकाउंट हैक कर सकते हैं। देखिए, ये हैकर नहीं है, ये हैकिंग से सुरक्षा करने वाले हैं। यानी किसी को एक लिंक भेज दो और उसका सारा अकाउंट हैक कर लो। तो ये पता इन्होंने लगाया, इसकी जानकारी Facebook को दी, तो Facebook ने इसमें सुधार किया और इनको 2024 का सबसे बड़ा साइबर सुरक्षा का विश्लेषक का दर्जा दिया और एक नंबर पे इनको रखा गया है। अब दोस्तों सोचने वाली बात है, जहां China, America, India, Russia, North Korea सबसे ज्यादा साइबर सुरक्षा पर काम करते हैं और सबसे ज्यादा हैकरों की जो सेना है वो चाइना, नॉर्थ कोरिया और रशिया के पास है, वो लोग भी इस नेपाली से पीछे हो गए। यानी samip aryal ने Facebook की सबसे बड़ी कमजोरी पता लगाई। आपको पता होना चाहिए कि Facebook ने 2023 में दो सौ उनतीस बिलियन डॉलर का कारोबार किया। ये दो सौ उनतीस बिलियन डॉलर कितना होता है दोस्तों? ये होता है नेपाल की सात साल की जीडीपी, सकल घरेलू उत्पादन। नेपाल एक साल में 40-45 बिलियन डॉलर की इकोनॉमी है, 40-45 बिलियन डॉलर का उत्पादन करता है। यानी जब नेपाल सात साल तक सारे सारे नेपाली काम करेंगे, उसका पैसा होगा लगभग 230 बिलियन डॉलर। उतना पैसे का व्यापार Facebook ने एक ही साल 2023 में किया। तो अब आप अंदाजा लगा सकते हैं Facebook कितनी बड़ी कंपनी है। सड़सठ हजार तो उसके कर्मचारी हैं। यानी कह सकते हैं कि टॉप फाइव में Facebook एक दो तीन चार नंबर पर आता है पूरी दुनिया में, यानी टॉप फाइव में है सबसे ज्यादा रेवेन्यू जनरेट करने वाली कंपनी। और इस कंपनी के लिए samip aryal ने काम किया और उन्होंने samip aryal को एक नंबर पे रखा, तो ये छोटी मोटी बात नहीं है दोस्तों। यानी American, Chinese, North Korean, Russian, Indian, ये सारे जो साइबर सुरक्षा वाले विश्लेषक हैं, डॉक्टर बने हुए हैं, ये सब के सब फेल हो गए। दोस्तों, भारत में कुछ लोग कहते हैं नेपालियों के पास दिमाग कम होता है। हाँ दोस्तों, ऐसा कहते हैं, इसमें बुरा मानने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। लेकिन दोस्तों, ऐसा तो नहीं लगा मुझे कि नेपालियों के पास दिमाग कम है, क्योंकि मैं तो नेपाल पे वीडियो बनाता रहता हूं पिछले पांच साल से। तो हमने देखा यूरोप में, अमेरिका में नेपाली लोग बड़े बड़े डॉक्टरों के पद पे हैं, इंजीनियरों के पद पर हैं, अच्छे एजुकेटेड लोग हैं। मतलब मुझे कभी ऐसा एहसास नहीं हुआ कि नेपाली लोगों के पास दिमाग कम होता है। हाँ, इंडिया में बोलते हैं लोग कि नेपालियों के पास दिमाग कम होता है, लेकिन हम तो दोस्तों वीडियो बनाते हैं नेपाल पे और सर्च करते रहते हैं, तो हमें पता है कि नेपालियों का दिमाग, इंडियन का दिमाग सबका लगभग एक जैसा ही होता है। नेपाल में भी अच्छे अच्छे विद्वान आपको मिल जाएंगे, एजुकेटेड जो लोग हैं ऐसे बहुत मिल जाएंगे। चलिए अब थोड़ा आगे बात करते हैं। आज नीदरलैंड और नेपाल के बीच में मैच था। नेपाल ने 10 विकेट के नुकसान पे एक सौ बहत्तर रन बनाए। जवाब में नीदरलैंड ने दो विकेट के नुकसान पे एक सौ तिहत्तर रन बना के मैच जीत लिया। यदि आप पिछला मैच देखेंगे नीदरलैंड नेपाल का, तो नेपाल ने पंद्रह ही ओवर में नीदरलैंड को हरा दिया था और नौ विकेट से यह मैच जीत लिया था। लेकिन आज नेपाल दो विकेट से ज्यादा ले ही नहीं पाया नीदरलैंड के। आज नेपाल की न बैटिंग चली है न बॉलिंग चली, दोनों फ्लॉप हो गई। ऐसे तो दोस्तों ये बहुत चिंता का विषय हो जाएगा। 2023 में नेपाली क्रिकेट टीम का रिकॉर्ड बहुत अच्छा रहा है, 80 परसेंट जीत हासिल की है। लेकिन इस बार 2024 में नेपाली टीम की जो जीत है वो कम हो रही है। अपने घरेलू मैदान में नेपाल ने चार मैच खेले, जिनमें तीन मैच नेपाल हार गया। तो दोस्तों ये चिंता का विषय है कि नहीं है? बिल्कुल है, क्योंकि आप और हम उम्मीद कर रहे हैं कि नेपाल की क्रिकेट टीम टॉप टेन में शामिल होगी, लेकिन ऐसा खेलेंगे तो दोस्तों टॉप पंद्रह से भी नेपाल क्रिकेट टीम बाहर हो जाएगी। आज अकेले केवल कुशल भुर्तेल चले हैं, छियासठ रन उन्होंने बनाया, बाकी पांच रन, बीस रन, पच्चीस रन, आठ रन, जीरो, एक, ऐसे पे सारे नेपाली प्लेयर आउट हो गए। और बॉलिंग भी इनकी एकदम बेकार रही, केवल दो विकेट लिए बस, यानी दोनों फ्लॉप रहा आज, बैटिंग भी और बॉलिंग भी। धन्यवाद।